हेलो प्यारे बच्चों, तो प्यारे बच्चों आज हम साइंस का first set paper you like से करने जा रहे हैं। और बच्चों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी ने you like का सेट पेपर अपने पास परचेज कर लिया होगा। और उसका बच्चों फर्स्ट सेट पेपर जो हम करने जा रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इस तरीके से जब तक आपके एग्जाम नहीं हो जाते हम ऐसे ही चलते चले जाएँगे और लगातार सेट पेपर की व्यवस्था आपके लिए होती चली जाएगी। तो बच्चों एक एक करके मैं सारे सेट पेपर उठा रहा हूँ और आज फर्स्ट सेट पेपर का पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहले एमसीक्यू से शुरू कर रहे हैं, फिर आगे बढ़ते चले जाएँगे। जैसे कि बच्चों पहला क्वेश्चन लिखा है, eye lens form the image of an object situated in the front of it the retina at the retina the image formed is. हाँ जी भाई, अब देखो सबसे पहली बात, सबसे पहली बात मैं आपको ये बता दूँ हम्म कि हमारी आँख पर जो भी इमेज बनती है तो वो रियल बनती है, सही बात है। रियल बनने के साथ साथ भाई हमारा रेटिना, हमारा आँख बहुत छोटा सा है, तो सीधी सी बात है इमेज भी जो बनेगी वो कैसी बनेगी, छोटी बनेगी। तो हमें यहाँ पे चार चीजें देखनी है कि भाई रियल बन रही है, ठीक है, और अगर कोई भी चीज, ये हमने कंडीशन पढ़ रखी है कि अगर कोई भी इमेज रियल बनेगी तो वो इन्वर्टेड भी होगी, ये हमने पढ़ रखा है। तो हमें तीन चीजें चेक करनी है, ऐसा ऑप्शन चेक करना है जिसमें रियल और क्या भाई रियल भी हो, इन्वर्टेड भी हो, डिमिनिमाइज, डिमिनिमाइज, डिमिनिमाइज भी हो। मतलब कहना क्या चाह रहा है क्वेश्चन, कह रहा है eye lens from the image of a object situated in front of the at retina the image formed is. हाँ जी, कह रहा है कि जो रेटिना में हमारा जो इमेज बनता है हमारी आँख में, तो किस तरीके का इमेज बनता है। तो मैंने आपको बताया रियल होना चाहिए, इन्वर्टेड होना चाहिए और छोटा होना चाहिए, डीमिनिमाइज होना चाहिए। तो इसमें आपके चौथा ऑप्शन ऐसा है रियल, इन्वर्टेड एंड डीमिनिमाइज्ड, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन कह रहा है the resistance of an electric bulb. हाँ जी, इलेक्ट्रिक बल्ब है हमारे पास, उसका रेसिस्टेंस निकालना है सेकंड क्वेश्चन का, जिसका करंट दे रखा है आपको 1.2 एम्पियर और वोल्टेज दे रखा है आपको 6 वोल्ट। तो कह रहा बताइए, अच्छा 6.0 वोल्ट है तो 6 वोल्ट ही कहते हैं इसको, ठीक है, कहीं घबरा जाओ। तो अब कह रहा है कि भाई रेसिस्टेंस निकालो। तो बच्चों एक बार बताओ ना, ओम्स लॉ के बारे में आपने सुना है, V is equal to I R, R निकालना है, I यहां मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड। V आपका कौन है भाई 1.2 और I क्या है, सॉरी V आपका क्या है 6 और I क्या है 1.2। चलिए बच्चों नीचे से पॉइंट शिफ्ट करेंगे तो ऊपर 10 आ जाएगा, आपको ये बात पता ही है। 60 12 आर, बारह एकम बारह, बारह पंजे साठ, यानी R is equal to five ohm. तो जो भी 5 ओम का ऑप्शन होगा आप उस पर टिक करेंगे, ठीक है बच्चों। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड, Question number third, question number third में आपसे कह रहा है कि भाई हमारे पास ये एक कौन सा है मिरर, हमारे पास एक कनकेव मिरर है, लीजिए, ठीक है, ये पी पॉइंट, ये एफ पॉइंट, ये सी पॉइंट, तुम्हें पता है ये फोकस, सेंटर कर्वेचर, पोल। अब कह रहा है एक रे है ए एम, ये ऐसे जा रही है, ये ए एम एक रे है, तो बताइए, तो बताइए कि ये चार में से किस ऑप्शन में से इसकी रे टकराने के बाद कहां से गुजरेगी। अरे भाई ये फिक्स बात है, ये फिक्स बात है कि जब भी कोई रे कनकेव मिरर में टकराएगी उसके सरफेस से तो तुरंत कहां से जाएगी भाई, वो फोकस से जाएगी। कहां से जाएगी, फोकस से। तो जिस भी ऑप्शन में ये फिगर हो उसको टिक कर देना। तो देखते हैं किसमें है ये फिगर, तो भाई ये फिगर है हमारे सी में, किसमें है, सी में, तो सी से टिक करेंगे। अगला कह रहा है fourth question, question number four, in a gobar gas plant biogas is produced from slurry of biomass by. हाँ जी, कह रहा है कि जो गोबर गैस होती है, ठीक है, जिसे हम बायोमास गैस भी कहते हैं, कह रहा है वो स्लरी में से जो निकलता है, ठीक है, वो कौन से प्रोसेस से निकलता है। तो चार ऑप्शन दिए हैं, कौन सी प्रक्रिया से ये गैस बाहर निकलती है। तो पहला है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, प्रभाजी आसवन। तो बच्चों प्रभाजी आसवन से पेट्रोल अलग होता है, नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ा है, पेट्रोल डीजल ये सब अलग होता है। Chemical decomposition in the presence of air, लेकिन भाई केमिकल डीकम्पोजिशन तो होता है लेकिन in the presence of air नहीं होता, ठीक है, क्योंकि भाई वो तो असल में क्या है, आपने देखा है कि भाई बायोगैस का चैप्टर पढ़ा होगा आपने, पूरा वो ढक दिया जाता है पूरी तरीके से, एक बहुत बड़ा सा डाइजेस्टर का टैंक बनाया जाता है और वो ढक दिया जाता है जहां पे ऑक्सीजन नहीं होता। तो मतलब केमिकल कंपोजिशन तो है, केमिकल डीकम्पोजिशन तो है, लेकिन वहां ऑक्सीजन नहीं है, तो यानी सेकंड ऑप्शन भी गलत। तीसरा एनएरोबिक डिकम्पोजिशन, तो भाई ये मैं सही बोलूंगा, क्यों? एनएरोबिक मतलब क्या, जहां ऑक्सीजन ना हो, और डीकम्पोजिशन मतलब क्या, जहां सड़न पैदा हो, तो सड़ता ये है ही, ऑक्सीजन यहां होता नहीं, तो इसका मतलब ये बिल्कुल सही कंडीशन है एनएरोबिक डीकम्पोजिशन। अऑक्सीकृत, क्या, अऑक्सीकृत विघटन अभिक्रिया, अऑक्सीकृत विघटन अभिक्रिया, तो सी टिक करेंगे। चौथा चौथा ऑप्शन भी बता देता हूं, इसमें लिखा हो फर्मेंटेशन। तो बच्चों फर्मेंटेशन क्या होता है? फर्मेंटेशन होता है जब एक ही चीज से बहुत सारी चीजें यानी फॉर्म हो, जैसे फर्मेंटेशन किसका होता है, खमीर का, कवक का, फंगस का, इनका होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पांच, Fe on treatment with steam form. हाँ जी, आयरन को, लोहे को अगर हम भाप से रिएक्शन करवा दे तो क्या होगा? थर्ड चैप्टर पढ़ाया है मैंने आपको, थर्ड चैप्टर में मैंने ये बताया था कि ठंडे पानी से रिएक्शन करा दे तो क्या होगा, गर्म पानी से रिएक्शन करा दे तो क्या होगा, भाप से रिएक्शन करा दे तो क्या होगा। तो मैंने आपको बता रखा है कि जब भी भाप से रिएक्शन करेगा तो उसमें पानी, उसमें एयर भी होती है और क्या होती है भाई, साथ ही साथ आपके भाई एयर भी होती है और वाटर भी होता है और थोड़ा वो हीट भी होता है। इस वजह से ये जब भी बनाएगा क्या बनाएगा, F E three O four बनाएगा। क्या बनाएगा, F E three O four. ये थर्ड चैप्टर में हमने पढ़ रखा है, ठीक है।
चलिए, और हाँ अगर पानी के कांटेक्ट में होता तो फिर बनाता F E three O, F E two O three, फिर क्या बनाता F E two O three, लेकिन भाप के कांटेक्ट में तो इसलिए क्या बनाएगा F E three O four. ठीक है, अगला NaOH sodium hydroxide on adding blue litmus paper solution and methyl orange indicator क्या चेंज देगा भाई? हाँ जी, अगर भाई कह रहा है, अगर कह रहा है कि अगर हम NaOH को ब्लू लिटमस पेपर पे डालें और मिथाइल ऑरेंज पे डालें तो बताइए कैसा कलर देगा, बताइए कैसा कलर देगा। तो देखो भाई ब्लू, देखो ये जो आपका ब्लू लिटमस पेपर है, NaOH कौन है? बेस। तो NaOH को बेस पे अगर हम NaOH को अगर हम बे ये ब्लू लिटमस पेपर पे डाल भी दें तो क्या कोई फर्क पड़ने वाला है? नहीं। लेकिन यहाँ पे मैं आपको ऑप्शन बताता हूं, ऑप्शन की वजह से एक गलती होएगी बच्चों से, मैं बताता हूं क्या गलती। यहाँ पे ओ ए ऑप्शन दिया हुआ है blue and yellow, blue and yellow, B option दिया है ब्लू और पिंक, सी ऑप्शन दिया है येलो और पिंक, और डी ऑप्शन दिया है कलरलेस और ब्लू, कलरलेस और ब्लू। अब देखो बच्चों एक बात याद रखना, सबसे पहली बात पिंक वाला तो कोई भी ऑप्शन सक्सेसफुल होएगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि पिंक सिर्फ और सिर्फ फेनोफेथलीन के साथ ही मिलता है, लेकिन यहाँ पे फेनोफेथलीन कहीं पे भी लिखा नहीं है, तो हटाओ। अब बचा ये, भाई मुझे येलो वाला सही लगेगा, ठीक है, लेकिन एक पल के लिए मेरा मेरा अंदाजा यहाँ पर भी जाएगा। क्यों? जैसे कि हमने कहा कि एक हमारे पास ब्लू लिटमस पेपर है और एक जगह हमारे पास क्या है भाई, मिथाइल ऑरेंज है। अब मुझे ये बात पता है कि भाई ब्लू लिटमस पेपर पे, ब्लू लिटमस पेपर पे, नीले लिटमस पेपर पे NaOH डालूं तो कोई फर्क नहीं दिखाई देगा, और लेकिन NaOH, NaOH methyl orange पे डालूं तो येलो कलर आता है। तो देखो येलो कलर तो सेटिस्फाई हो रहा है, लेकिन अभी अभी सर आपने बोला कि ब्लू लिटमस पेपर पे NaOH डालोगे तो कोई फर्क नहीं आएगा, ठीक है। तो भाई अब मैं कैसे बताऊं, क्योंकि देखो ये ब्लू है तो ये तो होना नहीं चाहिए, ये ब्लू है ये भी होना नहीं चाहिए, कलरलेस, अब यहां आके फंस जाते हैं। तो बच्चों मेरी बात को ध्यान से सुनो, कलरलेस का मतलब क्या हो गया कि कलर ही उड़ गया। लेकिन क्या मैंने आपको ये सिखाया है कि अगर कोई बेस को ब्लू लिटमस पेपर पे डालोगे तो कलर ही उड़ जाएगा? ये तो हमने सीखा ही नहीं। हमने ये सीखा था कोई चेंज नहीं आएगा। तो कोई चेंज नहीं आने का मतलब क्या है कि अगर ये ब्लू का था तो ब्लू का ही रह गया, ब्लू का था तो ब्लू का ही रह गया, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। ऑप्शन क्या टिक करोगे? ए, क्योंकि कभी भी किसी लिटमस पेपर पे एसिड डाल दो चाहे बेस डाल दो, कलरलेस तो कभी होता ही नहीं है। तो इसका मतलब ये भी ऑप्शन अपने आप कट गया, ए ऑप्शन हमारा सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट सेवेंथ, सेवेंथ में कह रहा है which one of the following is the most correct sequence in the aerobic respiration. तो बच्चों एरोबिक रेस्पिरेशन की मैंने कंडीशन क्या समझाई है, पहला ग्लूकोज, पहला ग्लूकोज, ग्लूकोज के बाद क्या भाई माइटोकॉन्ड्रिया में काम होएगा, क्या बनेगा, पायरुवेट, पायरुविक एसिड, ठीक है, पायरुवेट एसिड। फिर पायरुवेट एसिड कहां पर होता है, साइटोप्लाज्म में, ठीक है, और हमें करना भी किसका है, एरोबिक का। हाँ जी, साइटोप्लाज्म में वो रिएक्शन करेगा O2 के साथ और फिर क्या बनाएगा, CO2, CO2, फिर H2O और फिर एनर्जी। कितनी एनर्जी, 38 एनर्जी। तो चलो इसमें चेक करते हैं। तो भाई पहला ऑप्शन ए ऑप्शन देखो क्या दिया हुआ है, ग्लूकोज दिया है, ठीक है, वो भी कहां पे दिया है, साइटोप्लाज्म में। पहला तो यही गलत हो गया कि ग्लूकोज साइटोप्लाज्म में नहीं होगा, ठीक है, ठीक, यहां तक गलत, खत्म हो गया काम। अगला फिर सेकंड दिया है ग्लूकोज साइटोप्लाज्म में पायरुविक एसिड प्लस एनर्जी, और पायरुविक एसिड के साथ कभी एनर्जी होती ही नहीं, काट दो, दूसरा भी गया। तीसरा glucose cytoplasm pyruvate acid mitochondria. तो भाई देखो ग्लूकोज जो सॉल्व होता है, डिसॉल्व होता है, वो माइटोकॉन्ड्रिया से निकल के जाता है, ना कि प्लाज्मा से, वो ना कि साइटोप्लाज्म से। तो ये भी गलत हो गया। लास्ट बता चौथा, नहीं नहीं यार कुछ गड़बड़ हो रही है, साइटोप्लाज्म से ही जाता है, सॉरी मुझसे गलती हुई है, सॉरी बच्चों मुझसे गलती हुई है, साइटोप्लाज्म से ही जाता है, ठीक है। तो डी नहीं होगा इसका ऑप्शन, डी नहीं होगा, इसका ऑप्शन होगा ए होगा बच्चों, इसका ऑप्शन किससे होगा, ए। मतलब क्या, ग्लूकोज साइटोप्लाज्म में जाएगा, साइटोप्लाज्म में क्या होगा भाई, वो कन्वर्ट होगा किसमें, पायरुविक एसिड में, और पायरुविक एसिड फिर क्या लेगा, ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन एक तरह की क्या होती है, एनर्जी होती है, ऑक्सीजन एक तरह की क्या होती है, एनर्जी होती है। तो ऑक्सीजन लेगा और ऑक्सीजन जब वो सॉल्व होगा तो एनर्जी कहां पर आएगी, माइटोकॉन्ड्रिया में। भाई साइटोप्लाज्म से भाई रिजॉल्व होगा और फिर जाके माइटोकॉन्ड्रिया में एनर्जी आएगी, और एनर्जी आने के बाद क्या क्या देगा वो, CO2 देगा, H2O देगा और एनर्जी देगा। तो ऑप्शन नंबर ए सही है बच्चों इसका, ठीक है। चलिए अब देखते हैं भाई क्वेश्चन नंबर 9, कहते हैं भाई in the following group of material which group contain only non biodegradable item. हाँ जी, तो कह रहा बताओ ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसमें सिर्फ नॉन बायोडिग्रेडेबल है, ऑप्शन है। पहला ऑप्शन दिया बच्चों, देख लो, लिख सकते हो आप, wood paper leather, wood paper leather. तो भाई मेरी बात एक बताओ, क्या इनमें से कोई भी नॉन बायोडिग्रेडेबल है? नहीं भाई, सारे बायोडिग्रेडेबल है, जमीन में दबा दो देखो खत्म हो जाएंगे। पॉलिथीन, डिटर्जेंट, पीवीसी, हाँ जी जल्दी बता दो कौन सा। भाई देखो पॉलिथीन नॉन बायोडिग्रेडेबल है मानता हूं, पीवीसी है लेकिन डिटर्जेंट नहीं, डिटर्जेंट हो जाएगा, बायोडिग्रेडेबल है वो, ठीक है, तो ये भी गलत हो गया। तीसरा, ठीक है, नहीं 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 नहीं, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, पॉलिथीन भी हो जाए, पॉलिथीन भी नॉन बायोडिग्रेडेबल है, डिटर्जेंट भी नॉन बायोडिग्रेडेबल है, पीवीसी भी नॉन बायोडिग्रेडेबल है, तो ये भी है।
थर्ड, थर्ड है प्लास्टिक डिटर्जेंट ग्रास, नहीं भाई ये नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि प्लास्टिक नहीं होगा मानते हैं, डिटर्जेंट नहीं होगा मानते हैं, लेकिन ग्रास एक बायोडिग्रेडेबल है, तो ये हटा दो। अगला प्लास्टिक बैकलाइट और डीडीटी, तो भाई ये तीनों के तीनों क्या है, नॉन बायोडिग्रेडेबल है। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर टू और ऑप्शन नंबर फोर किसमें दिखाई दे रहा है भाई, डी में दिखाई दे रहा है। तो इसका मतलब हमारा डी ऑप्शन सही है, जिसमें ऑप्शन नंबर टू और ऑप्शन नंबर फोर ये नॉन बायोडिग्रेडेबल है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला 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 अगला, ये देखो filling the blanks, a triple bond is represented by a writing in a single bond. कितने? अरे भाई ट्रिपल बॉन्ड को कैसे लिखते हो? सिंगल बॉन्ड के टर्म में, एक सिंगल बॉन्ड, दो सिंगल बॉन्ड, तीन सिंगल बॉन्ड, तब जाके ट्रिपल बॉन्ड बनता है। मतलब तीन सिंगल बॉन्ड मिलके एक ट्रिपल बॉन्ड बनाते हैं। तो वही बोल रहा है कि ट्रिपल बॉन्ड जो है रिप्रेजेंट कितने सिंगल बॉन्ड से किया जाता है, तो तीन सिंगल बॉन्ड से किया जाता है। Metal occupy the dash head hand side of the periodic table. Periodic table में किस साइड मेटल होते हैं, तो लेफ्ट हैंड साइड होते हैं, बस ये तो सबको पता है। अगला ट्रू फॉल्स बताना है। Magnetic field line can not intersect at the any point except the magnetic pole of the, हाँ भाई मैग्नेट। तो भाई जल्दी बताओ, तो इसमें ये बात इसमें क्या है, गलत है। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कहीं इंटरसेक्ट नहीं करती, ये बात सही है, लेकिन पोल्स पे इंटरसेक्ट करती हैं, ये बात हमें पता है, तो कंडीशन फॉल्स। नेक्स्ट अगला है alkali metal are hard and can not be cut with knife. तो भाई क्या है, फॉल्स है। Can not क्या है, फॉल्स है। क्यों? क्योंकि एल्कली मेटल कौन से होते हैं भाई, नॉन मेटल, और नॉन मेटल आराम से चाकू से काटे जा सकते हैं। ठीक है जी, चलिए तो ये हो गया खत्म। अब एक एक करके क्वेश्चन करना शुरू करते हैं थोड़े थोड़े। ठीक है, अब जैसे शॉर्ट, वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस कर रहे हैं हम। पहले क्वेश्चन नंबर सत्रह से आ रहा हूं मैं, ठीक है, बाकी ऐसे ही है। हम्म, चलिए, what is the function of galvanometer in a current. हाँ भाई, अ, कह रहा है कि what is the function of galvanometer in current. चाहे तो आप ये क्वेश्चन भाई जैसे भी है लिखना चाहे तो लिख सकते हैं, फिर से बोल देता हूं, what is the function of galvanometer, what is the function of galvanometer in a current. ठीक है भाई, तो कह रहा है करंट के लिए गैल्वेनोमीटर का क्या फंक्शन है। तो बच्चों याद रखना, गैल्वेनोमीटर एक प्रकार का इंस्ट्रूमेंट है जो करंट को डिटेक्ट करता है। गैल्वेनोमीटर एक प्रकार का इंस्ट्रूमेंट है जो करंट को क्या करता है, डिटेक्ट करता है, जो पता लगा लेता है कि हाँ भाई आसपास कहीं पे करंट है। अब एक बात बताओ, मेरी बात सुनो, आप खुद ही देखना कि वायर के अंदर अगर करंट कहीं से लीक हो रही है तो जो, अ, बिजली वाला आता है क्या वो हाथ लगा लगा के चेक करता है? वो हाथ लगा के चेक नहीं करता, हाथ लगा के तो उसको ही करंट लग सकता है। तो वो क्या करते हैं, अपने साथ गैल्वेनोमीटर लेकर आते हैं, वो लगा लगा के तार के आसपास से देखते हैं, और अगर कहीं भी लीक हो रहा होगा तो उसकी सुई जो है वो क्या करने लग जाएगी भाई, ब्लिंक करने लग जाएगी। तो अपने आप पता चल जाता है कि हाँ जी यहाँ कहीं ना कहीं यहाँ पे क्या हुआ है, करंट लीक हुआ है। तो इस तरीके से गैल्वेनोमीटर एक ऐसा डिवाइस है जो करंट को डिटेक्ट करता है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे galvanometer is an instrument which detects the current, galvanometer is the instrument which detects the current.
अगला है question number 18, why is biogas considered an excellent fuel. हाँ जी, बायोगैस को एक एक्सीलेंट फ्यूल क्यों माना जाता है? तो आंसर आपको पता ही है, क्योंकि एक तो सस्ता है, दूसरा भाई क्या नहीं करता, स्मोक नहीं निकालता, तीसरा कोई उसका, अ, एयर पॉल्यूशन नहीं है, ठीक है, और चौथा वो भाई क्या स्टोर किया जा सकता है, पांचवा कि भाई इसके खत्म होने की संभावना नहीं है, इसे हम दोबारा भी क्या कर सकते हैं, जनरेट कर सकते हैं। तो इस वजह से क्या है, ये एक गुड फ्यूल है, ठीक। और सबसे बड़ी बात, इसकी कैलोरीफिक वैल्यू भी बहुत ज्यादा है। कैलोरीफिक वैल्यू मतलब क्या, हीट इसकी बहुत ज्यादा है। अगला, the electronic configuration of two four two eight four is this. हाँ भाई, two four two eight four, तो जोड़ना जरा इसको, दो आठ दस और चार चौदह, चौदह नंबर किसका होता है, सिलिकॉन का, तो बस इसका आंसर है सिलिकॉन। चलिए बाकी ऐसा ही है। हाँ जी, सेक्शन बी, अब सेक्शन बी पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 पे कह रहा है trace the sequence of event which occur when a bright light is focused on your eye. हाँ जी, लो यार, ये कोई बहुत बड़ा वो थोड़ी है। आप सभी बच्चों ने रिफ्लेक्सिव आर्क तो पढ़ा ही होगा, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? रिफ्लेक्सिव आर्क पढ़ा है ना। रिफ्लेक्सिव आर्क में आपने क्या पढ़ा है कि अगर मान लीजिए ये सुई है और इस पे आपका हाथ पड़ जाए तो तुरंत आपके हाथ के जो सेंसरी न्यूरॉन है वो एक सेंस ले लेंगे, मतलब कील है, कील पे हाथ पड़ गया तो तुरंत एक सेंस जाएगा। क्या सेंस जाएगा? जो भी है कि भाई कोई नुकीली चीज चुभ गई है, इस तरीके से एक सेंस, यानी आपका सेंसरी न्यूरॉन एक्टिवेट हो जाएगा और वो सेंस लेके जाएगा आपके कहाँ, स्पाइनल कॉर्ड में, और स्पाइनल कॉर्ड तुरंत उसको किससे भाई, अ, मोटर न्यूरॉन से कन्वर्ट करके जवाब भेजेगा, किसमें, रिले न्यूरॉन में, कि भाई जल्दी से तुम अपना हाथ खींचो। तो फिर वो रिले न्यूरॉन यहाँ पर आएगा और जो भी हमारा रिफ्लेक्टर होता है यहाँ पर, यहाँ पे हमारा रिफ्लेक्टर होता है, वो तुरंत उस हाथ को क्या कर देगा, वहाँ से हटा देगा। तो मतलब इतना सारा काम विद इन सेकंड के अंदर भी, सेकंड से भी पहले हम लोग ये काम कर देते हैं। तो बच्चों इस तरीके से अगर पूछ रहा है कि आपकी आँख पे कोई अचानक से टॉर्च की ब्राइट लाइट मार दे, ठीक है, आप भाई, आप क्या भाई, आप ऐसे खड़े चुपचाप, ठीक है, या आप देखें, आप कभी डॉक्टर के पास गए होंगे तो आँख पे टॉर्च मार दे तो आप तुरंत क्या करते हैं, अपनी आँख बंद करने लगते हैं। तो इसका रीजन क्या है? तो इसका रीजन मैं बताता हूं आपको, इसका रीजन मैं बताता हूं। हाँ जी, तो इसका रीजन है, सबसे पहले receptor, receptor cell of eye, ठीक है, जैसे ही इसके ऊपर लाइट पड़ेगी तुरंत आपका sensory neuron, sensory neuron active हो जाएगा। क्या एक्टिव हो जाएगा? सेंसरी न्यूरॉन एक्टिव हो जाएगा। और जैसे ही सेंसरी न्यूरॉन एक्टिव हो जाएगा या सेंसरी नर्व जो बोल लो, कुछ भी बोल लो, तो तुरंत आपका ब्रेन, ब्रेन एक्टिव हो जाएगा। ब्रेन मतलब क्या? स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूं यार, स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है, स्पाइनल कॉर्ड एक्टिव हो जाएगा आपका, ठीक है। और जैसे ही स्पाइनल कॉर्ड एक्टिव हो जाएगा तो यहाँ से मोटर न्यूरॉन एक जवाब भेजेगा, मोटर न्यूरॉन जवाब भेजेगा। क्या जवाब भेजेगा कि भाई आपकी जो आँखों की पलकें हैं इसे बंद कर लो, तभी लाइट आना बंद हो जाएगी। तो बस जैसे इस पे करेगा तो भाई ये क्या, आई मसल के पास जवाब भेजेगा। किसके पास? आई मसल्स के पास जवाब भेजेगा। और आई मसल्स के जवाब होने के बाद क्या करेगा, जो आपकी आई ब्लीड्स हैं, मतलब जो आपकी क्या है भाई, आई ब्लीड्स, आपकी क्या है भाई, आई लीड्स जो हैं वो क्या हो जाएँगी बच्चों, क्लोज हो जाएँगी। मतलब क्या, पहले आपके आँखों पे क्या पड़ा भाई, रिसेप्टर ऑफ सेल पे, मतलब क्या कि लाइट पड़ी, ये आ गई लाइट आपकी आँखों पे, ठीक है। सेंसरी न्यूरॉन एक्टिव हुआ, स्पाइनल कॉर्ड तक जवाब गया कि हाँ भाई कोई बड़ी तेज चीज आँखों में पड़ गई है। मोटर न्यूरॉन ने तुरंत बोला आई मसल को क्या कि भाई जल्दी से आई लाइट्स को क्लोज करो, जल्दी से आँख को क्या करो, बंद करो। और ठीक है, और जैसे ही बंद करेंगे तो बस आपकी आँखें प्यूपिल वो क्या हो जाएगी, वापस कॉन्ट्रैक्ट हो जाएँगी, वापस क्या हो जाएँगी, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएँगी, ठीक है, क्या हो जाएँगी, कॉन्ट्रैक्ट, मतलब वापस वो स्थिर हो जाएँगी। आपकी आँखों की जो एक ब्लैक ब्लैक है वो वापस कंट्रोल में आ जाएगी। लेकिन फिर दोबारा आँख खोलोगे फिर लाइट पड़ेगी, फिर एकदम से बड़ी बड़ी सी हो जाएगी। तो मतलब क्या है, हमने क्या देखा कि लाइट पड़ी, सेंसरी न्यूरॉन एक्टिव हुआ, मोटर न्यूरॉन में गया, आई मसल में गया, ठीक है, और उसने बोला कि तुरंत क्या करो भाई, आई को बंद करो ताकि प्यूपिल क्या हो जाए, कॉन्ट्रैक्ट हो जाए, ठीक है। तो इस तरीके से काम होता है बच्चों, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन आ रहा है, अगला क्वेश्चन आ रहा है क्वेश्चन नंबर 22, ये क्वेश्चन नंबर 21 हो गया। क्वेश्चन नंबर 22 कि भाई व्हाट इज अ रेनबो। तो रेनबो क्या है बच्चों, जब, जब रेन के बाद, बारिश के बाद एक कलरफुल, एक कलरफुल स्ट्रक्चर हमें आसमान में, स्काई में दिखाई दे तो उसी को हम रेनबो कहते हैं। उसी को हम क्या कहते हैं, रेनबो कहते हैं। चाहे तो इसकी डेफिनेशन अगर बोलोगे तो मैं लिखवा देता हूं, आप लिख लीजिए, लिख लीजिए व्हाट इज अ रेनबो, लिखिए rainbow is a natural spectrum, rainbow is a natural spectrum formed in the sky after a rain, formed in the sky after a rain. Rainbow is a natural spectrum formed in the sky after the rain. Rainbow is caused by dispersion of sunlight. Rainbow is caused by dispersion of sunlight. Dispersion of sunlight.
by tiny water droplets, by tiny water droplets, by tiny water droplets hanging in the atmosphere, hanging in the atmosphere, hanging in the atmosphere after the rain, after the rain. The water droplets, the water droplets, the water droplets act like a small prism, act like a small prism, act like a small prism. The water droplets refract and disperse. The water droplet refract and disperse. The water droplets refract and disperse the incident light, the incident light. These rays are reflected internally, reflected internally. These rays are reflected internally and finally refracted again, and finally refracted again, and come out of raindrop, and come out of raindrop, and come out of raindrop due to dispersion and internal reflection, due to dispersion and internal reflection, due to dispersion and internal reflection of light, and the different color reaches to our eye, and different color reaches to our eye. मतलब ये है भैया आपका वाटर ड्रॉपलेट, मतलब मान लो बारिश हुई, पानी की बूंद है ये, ये आपका भाई सनलाइट, ये अर्थ है, अर्थ पे ये कोई आदमी खड़ा है भाई, ठीक है। अब यहाँ से क्या हुआ, सनलाइट से सनलाइट गई, तो भाई ये तो एक व्हाइट लाइट है, आपको अच्छे से पता है, व्हाइट रे। और जैसे ही ये सनलाइट व्हाइट रे, ठीक है, श्वेत किरण इसके ऊपर पड़ेगी, किस पे, पानी की बूंद पे, वाटर ड्रॉपलेट पे, तुरंत ये एक प्रिज्म की तरह काम करने लगेगा और इसको सात रंगों में तोड़ देगा। तो यहाँ से इसका हो गया रिफ्रैक्शन, ये ऊपर होगा रेड, नीचे होगा वायलेट। अच्छा, अब पहला काम तो ये इसने क्या किया, रिफ्रैक्शन किया, मतलब अपवर्तन किया, मैंने ये बात लिखवाई। फिर मैंने क्या बताया, फिर ये अंदर ही अंदर अपने सरफेस से, क्योंकि जस्ट इसी के बगल में और भी तो बूंदे होंगी, ठीक है, तो ये बिल्कुल प्रिज्म जैसा काम करने लगेगा और टकरा के इंटरनल रिफ्लेक्शन करेगा। टकरा के क्या करेगा, इंटरनल रिफ्लेक्शन करेगा। टकरा के क्या करेगा, इंटरनल रिफ्लेक्शन करेगा। एक मिनट, ये नहीं होगा, ये मिल जाएगा तो फिर तो बेकार ही हो गया ना, ये हो गया ऐसे, ठीक, इंटरनल रिफ्लेक्शन करेगा। और इंटरनल रिफ्लेक्शन करने के बाद जब ये सरफेस पे आएगा तो ये वापस क्या करेगा, वापस ये रिफ्रैक्शन करेगा। वापस क्या करेगा, वापस रिफ्रैक्शन। ये अंदर क्या किया इसने, अंदर किया इसने इंटरनल रिफ्लेक्शन, हिंदी में आंतरिक परावर्तन, आंतरिक परावर्तन, ठीक है। और जब दोबारा बाहर किया तो अगेन रिफ्रैक्शन, फिर से रिफ्रैक्शन किया इसने, ठीक है। यहाँ पे भी रिफ्रैक्शन किया इसने, यहाँ पे भी रिफ्रैक्शन किया, दो बार रिफ्रैक्शन करेगा और एक बार इंटरनल रिफ्लेक्शन करेगा, अपवर्तन। यहाँ भी अपवर्तन किया, यहाँ भी अपवर्तन किया, लेकिन बूंद के अंदर, पानी की बूंद के अंदर इसने क्या किया, इंटरनल रिफ्लेक्शन। तो अगर आपसे कोई पूछे इंद्रधनुष कैसे बनता है, तो आप बताएँगे दो बार रिफ्लेक्शन करके और एक बार इंटरनल रिफ्लेक्शन करके, ठीक है। और फिर ये रेड कलर हमें ये दिखाई देगा, वायलेट कलर। वैसे तो हमें इंद्रधनुष में सिर्फ पाँच ही कलर दिखते हैं, इसका रीजन आपको पता है क्यों, क्योंकि बाकी के दो कलर इतनी ज्यादा उनकी वेवलेंथ नहीं होती है कि हम तक पहुँच पाए, इसलिए हमें मैक्सिमम पाँच कलर ही रेनबो के दिखाई देते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये इस तरीके से एक कोई इंद्रधनुष क्या करता है, फॉर्म करता है, ठीक है। चलिए, चाहे तो नोट करना चाहो तो नोट कर लो इसे फटाफट, फिर मैं आगे बताता हूँ। नोट कर लो इसे। चलिए नोट कर लिया होगा, आगे देखिए। अगला क्वेश्चन है 23, अगला क्वेश्चन है 23।
ठीक है, लिखेंगे 2 gram of silver chloride is taken in a china dish and the china dish is placed in sunlight for some time. ठीक है जी, कह रहा है बच्चों दो ग्राम, अ, दो ग्राम सिल्वर क्लोराइड लिया हमने चाइना डिश में। ये ले भाई, ये रहा चाइना डिश, ये हमारा सिल्वर क्लोराइड है, ठीक है, ये हमारा सिल्वर क्लोराइड है। क्या फॉर्मूला होता है बच्चों सिल्वर क्लोराइड का? सिल्वर मतलब एजी, क्लोराइड मतलब सीएल, तो ये आ गया हमारा एजीसीएल। ठीक है, अब ये मत कहना हर क्लोराइड पे सीएल ही आएगा, कहीं कहीं पे सीएल टू, सीएल थ्री ये आता है अकॉर्डिंग टू चार्ज। कैसे? क्योंकि एजी का चार्ज होता है प्लस वन, सीएल का चार्ज होता है माइनस वन, बन गया एजीसीएल। आगे देखेंगे, हाँ जी आगे देखेंगे, उसने क्या बोला, कह रहा है कि अब इसने ऑब्जर्वेशन के लिए रखा, ठीक है, कहां पे? सनलाइट में, मतलब इस एजीसीएल को किसमें छोड़ दिया भाई? सनलाइट पे छोड़ दिया। और थोड़ी देर बाद इसने कुछ नोट किया, क्या नोट किया? तो देखो क्या नोट किया होगा, तो भाई मैं बताता हूं, ये नोट किया होगा कि एजीसीएल को जब आप सनलाइट में छोड़ देंगे तो ये डीकंपोज हो जाता है, यानी एजी अलग हो जाता है और उसमें से क्लोरीन गैस निकलती है। क्लोरीन गैस मतलब Cl2 निकलता है। क्या निकलता है? Cl2 निकलता है। तो कह रहा है बताओ ये किस तरह की रिएक्शन है, तो इस तरह की रिएक्शन को फोटो डीकंपोजिशन कहते हैं। Photo decomposition reaction, photo decomposition reaction ये बोलते हैं बच्चों। तो इतना नकली सा क्वेश्चन था, कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ जी नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है identify the type of reaction taking place in the each of the following. कह रहा है रिएक्शन को पहचानो और फिर लिख के भी दिखाओ क्या रिएक्शन है क्या। तो पहली रिएक्शन है zinc reacts with silver nitrate. अरे तो ये क्या हो गया, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसी का और पार्ट है, क्वेश्चन नंबर 23 का ही और पार्ट है। पहला कह रहा है जिंक की रिएक्शन करवाओ सिल्वर नाइट्रेट से, तो सिल्वर नाइट्रेट होता है AgNO3 और इसकी रिएक्शन करवानी है इससे। तो भाई जब रिएक्शन करवाओगे तो आपको अच्छे से पता है, अगर मैं, अगर आप लोगों ने डीकंपोजिशन रिएक्शन की सीरीज पढ़ी होगी तो आपने क्या देखा कि Zn ज्यादा रिएक्टिव होता है, Ag कम रिएक्टिव होता है, तो Zn Ag को हटा देगा और Ag बड़े आराम से हट जाएगा। और जब हट जाएगा तो Zn का चार्ज होता है प्लस टू, NO3 का चार्ज होता है माइनस वन, एक इसके नीचे दो इसके नीचे, तो Zn NO3 twice plus क्या बाहर निकल गया Ag। तो ये हो गया पहली रिएक्शन। रिएक्शन दूसरी, हाँ जी कह रहा पोटेशियम आयोडाइड, लो जी पोटेशियम आयोडाइड के आई रिएक्शन करवाना है इसको लेड नाइट्रेट से, ठीक है, लेड नाइट्रेट से रिएक्शन करवाना है। और सबसे अच्छी बात पता है क्या है, इसमें पहले से ही ना रिजल्ट भी बता रखा है, पहले से ही रिजल्ट भी बता रखा है कि potassium iodide reacts with lead nitrate, ठीक है जी, और प्रोड्यूस कह रहा साथ में प्रोड्यूस कर रहा है, अ, पोटेशियम नाइट्रेट। तो पोटेशियम नाइट्रेट क्या होता है, के एन ओ थ्री होता है, ठीक है, और कह रहा है एंड लेड आयोडाइड, और लेड आयोडाइड क्या होता है, P B I two, P B I two, P B I two क्यों होता है पी बी आई टू, क्योंकि पी बी का चार्ज प्लस टू, आई का चार्ज माइनस वन, एक इसके नीचे दो इसके नीचे। आप लोगों ने मेरे फर्स्ट चैप्टर की अगर वीडियो देखी होगी तो ये सारी चीजें आपके लिए बच्चों की खेल है। चलिए नेक्स्ट है twenty fourth question, identify the acid and base from which sodium chloride is obtained. ठीक है, कह रहा बताओ कि सोडियम क्लोराइड को किस एसिड से और किस बेस से, अ, ऑब्टेन किया जा सकता है, which type of salt is it. ठीक है, कह रहा when it is called rock salt, how is rock salt formed. तो यार इतना सिंपल सा तो है। पहला भाई NaCl किससे निकाला जा सकता है, किस एसिड से निकाला जा सकता है, HCl से, हाइड्रोक्लोरिक एसिड से। तो पहला ऑप्शन तो ये हो गया। आगे क्या पूछा उसने कि भाई ये कौन से बेस से बन सकता है, तो NaOH से बन सकता है, ठीक है, सोडियम क्लोर हाइड्रोक्साइड से बन सकता है। अगला पूछा है कि ये सॉल्ट होता कैसा है, तो ये ने-, क्या होता है, न्यूट्रल सॉल्ट होता है। कैसा सॉल्ट होता है, न्यूट्रल सॉल्ट। अगला कह रहा है कि, अ, इसको रॉक सॉल्ट क्यों कहते हैं, इसे रॉक सॉल्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि, क्योंकि अगर हम इसको, अ, जब हम इसको लेकर आते हैं तो इसके अंदर बहुत सारी इंप्योरिटीज होती हैं, लेकिन जब हम इसके भाई सफाई करते हैं तो क्रिस्टल के फॉर्म में धीरे-धीरे क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। जो क्रिस्टल बिल्कुल सेम कैसे प-, अ, चट्टानों के क्रिस्टल जैसे मैच होते हैं, इस वजह से इसको क्या कहा जाता है, रॉक सॉल्ट। और साथ में ये चट्टानों से निकाले भी जाते हैं, इस वजह से इसे रॉक सॉल्ट कहा जाता है। अगला, हाँ भाई ये कैसे फॉर्म किए जाते हैं, तो मैंने बताया कैसे फॉर्म किए जाते हैं, समुद्रों के पानी को, समुद्रों के पानी को जो हमारे सी होते हैं, सी में से पानी में से जो, अ, सॉलिड फॉर्म्स निकलती हैं, उन सॉलिड फॉर्म को ड्राई अप किया जाता है, मतलब क्या, उसे वेपराइज्ड किया जाता है, तो उसमें से सारा वेपर उड़ जाता है और जो सॉलिड पार्टिकल बचते हैं या क्रिस्टल बचते हैं वही हमारा क्या होता है, सॉल्ट होता है। ठीक है, ये सारी चीजें हम पढ़ चुके हैं सेकंड चैप्टर में। चलिए आगे कह रहा है ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन, कह रहा है based on the group valency of element write the molecular formula. भाई देखो वैलेंसी के हिसाब से मॉलिक्यूलर फार्मूला लिखना है, किसके हिसाब से, वैलेंसी के हिसाब से मॉलिक्यूलर फार्मूला। चलिए तो पहला कह रहा है oxide of group first group element, oxide of first group element.
तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ भी समझाने की जरूरत है। बच्चों एक बात बताओ, फर्स्ट ग्रुप का मतलब क्या है? फर्स्ट ग्रुप का मतलब यह है कि फर्स्ट ग्रुप के अंदर जितने भी एलिमेंट होंगे सबकी वैलेंसी प्लस वन होगी, ठीक है। तो मान लीजिए मैंने ए एक एलिमेंट ले लिया जिसका प्लस वन है और कह रहा है इसका ऑक्साइड बनाओ, अरे तो ऑक्सीजन को तो हर हाल में माइनस टू होता है, तो क्या बनेगा, इसका कंपाउंड बनेगा ए टू ओ। क्या बनेगा, ए टू ओ। अब सेकंड बोल रहा है, सेकंड क्वेश्चन में कह रहा है halide of the element. Halides का मतलब होता है बच्चों हेलोजन। हेलाइड्स का मतलब क्या होता है, हेलोजन। मैंने बहुत लोगों को कंफ्यूजन में देखा हेलाइड्स मतलब क्या होता है, हेलाइड, हेलाइड्स और हेलोजन एक ही बात है। Halides of the element of the group thirteen. अच्छा बच्चों ग्रुप थर्टीन के बारे में सुनो। बच्चों ग्रुप थर्टीन जो है इसके अंदर ना, इसके अंदर एक मेटल होता है जिसका नाम, आप जैसे अब मैं ग्रुप थर्टीन की बात करूं तो इसके अंदर एक मेटल पाया जाता है जिसका नाम होता है एल्यूमिनियम। ये आपने, क्योंकि पता है आपके COURSE में ना ग्रुप थर्टीन से जब भी क्वेश्चन आएगा एल्यूमिनियम से रिलेटेड ही आएगा, ठीक है। लेकिन आप लिखना मत, लेकिन आपको मैं बता दूं एल्यूमिनियम से ही रिलेटेड होता है। और ग्रुप थर्टीन का, ग्रुप थर्टीन का जो वैलेंसी होता है वो ऑलवेज प्लस थ्री होता है। क्या होता है, ऑलवेज प्लस थ्री होता है। इस वजह से, ठीक है, इस वजह से अगर मान लो ग्रुप, अ, थर्टीन का कोई एलिमेंट बी मान लेता हूं तो उसका चार्ज कितना होगा, प्लस थ्री। और हेलाइड से रिएक्शन करने के बाद, हर, अ, हेलाइड से रिएक्शन करने के लिए बोल रहा है। हेलाइड्स कौन होते हैं, हेलोजन। और हेलोजन का चार्ज ऑलवेज क्या होता है, माइनस वन। हेलोजन कौन होते हैं, फ्लोरिन, क्लोरिन, आयोडीन और ब्रोमीन। ये चारों आपके कौन है, आपके हेलोजन है। और इन्हीं का घर, जैसे आपके घर का नाम मान लो बिट्टू, इस तरीके से होगा, और बाहर नाम होता है आपका भाई कोई अलग सा नाम होता है, जैसे मान लो सार्थक वार्थक, इस टाइप से नाम होते हैं, ठीक है। तो भाई मतलब हमने क्या देखा बच्चों कि बाहर आपका नाम कुछ और है, ठीक है, लेकिन घर में आपका प्यार से जो आपके घर वाले बुलाते हैं वो नाम अलग है। तो बस यही चीज है कि भाई हम हेलोजन वो दुनिया वालों के लिए, हेलाइड्स एक तरह से क्या भाई उनका निकनेम है, ठीक। तो मतलब कोई भी आपका हेलाइड्स हो सकता है, मान लो, ए, ए, मान लो क्या ले लूं, ई ले लेता हूं, क्या ले लेता हूं, ई ले लेता हूं। तो कोई भी हेलाइड्स का चार्ज क्या होता है, माइनस वन, तो एक इसके नीचे, तीन इसके नीचे, आंसर बनेगा बी ई थ्री। क्या बनेगा, बी ई थ्री। अगला कह रहा compound formed when an element A of group two combines with element B of group seventeen. अरे तो ये क्या है, ये तो बहुत आसान सा है यार, ये तो बहुत आसान सा है, ये तो नोट कर लिया होगा आपने, ठीक है, बहुत आसान सा। तीसरा कह रहा है कि ग्रुप टू का कोई होना चाहिए, ठीक है, कह रहा है कि ग्रुप टू से कोई होना चाहिए। अब ग्रुप टू का मतलब क्या है कि ग्रुप टू से जो भी होगा ग्रुप टू से जो भी होगा उसकी वैलेंसी प्लस टू होगी, और कह रहा है ग्रुप सेवनटीन से होना चाहिए, और ग्रुप सेवनटीन से जो होगा उसका चार्ज माइनस वन होगा, क्योंकि ये हेलोजन होते हैं। हर बच्चे को पता है कि ग्रुप सेवनटीन हेलोजन होता है, ठीक है। तो बस ग्रुप टू से मान लो, मान लो आप भाई सी, और ग्रुप सेवनटीन से आप मान लो भाई क्या जेड, ठीक है। तो क्या बना, इसका होगा प्लस टू, इसका होगा माइनस वन, एक इसके नीचे, दो इसके नीचे, तो बनेगा सी जेड टू। क्या बनेगा, सी जेड टू। इस तरीके से ये तीन आंसर थे। सिंपल सा क्वेश्चन। ये दो हज़ार अठारह का पेपर है, सॉरी अठारह का नहीं है, हाँ अठारह का पेपर है। करो दो हज़ार अठारह का पेपर कर लिया नोट बच्चों, कर लिया होगा। अब देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कह रहा है प्लांट हार्मोन कौन कौन से हैं, तो भाई प्लांट हार्मोन जो कौन कौन से, सारे भाई नाम लिख देना भाई। आपका आ, क्या क्या हो गया, जिब्रेलिन हो गया, ऑक्सिन हो गया, साइटोकिनिन हो गया, एब्सिसिक एसिड हो गया, ये सारे। अब कह रहे हैं name the plant hormone responsible for following, मतलब ग्रोथ ऑफ स्टेम, तो ग्रोथ ऑफ स्टेम कौन करता है भाई, ऑक्सिन करता है, ठीक है। प्रमोशन ऑफ सेल डिवीजन कौन करता है, तो भाई साइटोकिनिन करता है, या जिब्रेलिन करता है, या ऑक्सिन करता है, ये करते हैं, ठीक है। और इनहिबिटर ऑफ ग्रोथ है कौन है भाई, जो ग्रोथ को रोकता है, ABA, abscisic acid. Elongation of cell, cell को बढ़ाता कौन है, तो भाई ऑक्सिन बढ़ाता है और जिब्रेलिन बढ़ाता है। तो ये सारी चीजें छोटी छोटी हैं, ठीक है। हाँ जी अगला, हाँ जी अब आपको, अच्छा अब हमारे थ्योरी वाले आते हैं बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है। तो इसको हम नेक्स्ट क्लास में सॉल्व करेंगे बच्चों, ठीक है, नेक्स्ट क्लास में सॉल्व करते हैं, ठीक। या मैं चलो एक दो क्वेश्चन तो करा ही देता हूँ, एक दो करा देता हूँ। न्यूमेरिकल तो सारे नेक्स्ट क्लास में ही सॉल्व कराऊँगा, ज्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। बाकी नेक्स्ट क्लास में, ठीक है बच्चों। चलिए तो बाकी हम नेक्स्ट क्लास में करते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्लास में ये सीरीज खत्म हो जाएगी, ठीक है, फिर हम दूसरे सेट पेपर पे आ जाएँगे, ठीक है। चलिए तो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।